अगर आप एक यूट्यूबर हैं तो आज की वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। अगर आप लोगों ने अभी अपना YouTube चैनल स्टार्ट करा है तो ये वीडियो आपको पूरा लास्ट तक देखना है, आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताने वाला हूँ। ठीक है, सबसे पहले आपको मोबाइल के अंदर क्रोम में अपना वाई टी स्टूडियो ओपन करना है और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मैं एरो बना रहा हूँ। इन्होंने एक नोटिफिकेशन दिया है न्यूज़ के through, protect your Google account. ठीक है, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपको क्या करना है, get Secure पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे सिक्योरिटी चेकअप में बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे, जैसे safe browsing, your device, resent security activity, two step verification, third party access और your saved password. ठीक है, तो सबसे ऊपर आ जाते हैं safe browsing, इस पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। फिर नीचे नो थैंक्स और टर्न ऑन का ऑप्शन आएगा, आपको यहाँ पे टर्न ऑन कर देना है। टर्न ऑन करते ही आपका ये अपडेट हो जाएगा। अब आप देख सकते हैं सभी के सभी आपके ग्रीन हो चुके हैं। ठीक है, लेकिन इंपॉर्टेंट स्टेप अब ये है जो मैं आपको बताने वाला हूँ। safe browsing तो हमारी हो गई, अब आपको your devices पे क्लिक करना है। ठीक है, यहाँ पे क्या बता रखा है, आपका जो जीमेल आईडी है वो दो जगह पे लॉगिन हो रखा है, यानी कि एक तो ओप्पो रेनो थ्री प्रो के अंदर प्लस एक एम आई का टीवी है। अगर आपका किसी और डिवाइस में लॉगिन हो रखा है तो यहाँ से आप उसे पता लगा सकते हैं और उसे यहाँ से रिमूव भी कर सकते हैं। ठीक है, जिससे ये पता लग जाएगा कि भाई आपका जो जीमेल आईडी है, यानी कि जिस जीमेल आईडी से आपने यूट्यूब चैनल बना रखा है वो कहीं और लॉगिन तो नहीं है, इससे आपका मिसयूज़ ना हो सके। ठीक है, अब नीचे आ जाते हैं resent security activity. यहाँ पे फिलहाल लिखा हुआ है no activity in the last twenty eight days. अगर कोई इसके अंदर एक्टिविटी होती है जो यूजलेस होती है वो आपको यहाँ पे पता चल जाएगी। नेक्स्ट है हमारा 2 step verification, ये आपका ऑन होना चाहिए, यानी कि ग्रीन होना चाहिए। ठीक है, अगर आपने अभी स्टार्ट करा है तो आपका जब चैनल मोनेटाइज होगा तो इसकी आपको यहाँ पे हेल्प मिलेगी। नेक्स्ट है आपका third party access. अगर आपने हाल फिलहाल में कोई एप्लीकेशन डाउनलोड करी है अपने क्रोम के अंदर या अपने फ़ोन के अंदर, तो आपने अगर इसी जीमेल आईडी से उसे लॉगिन करा है तो वो आपका जो डाटा होता है उसका एक्सेस मांगता है, यानी कि third party access. अगर आपको ये गलत लगता है तो यहाँ पे वो एप्लीकेशन शो कर जाएगी और आप इसे रिमूव कर सकते हैं और इसे अलाउ भी कर सकते हैं। तो जैसे मेरे को ये इनएक्टिविटी लग रहा है, ईमेल स्टूडियो मैंने अभी थोड़ी देर पहले ट्राई करा था, तो मुझे यहाँ पे इसे रिमूव करना है। मैं रिमूव एक्सेस पे क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद मेरे को ओके पे क्लिक करना है और third party access रिमूव, ये मेरा रिमूव हो चुका है। इसके बाद नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट है हमारा your saved password. ठीक है, यानी कि जो मेरी जीमेल आईडी का पासवर्ड है, मेरे फ़ोन के अंदर जितनी भी एप्लीकेशन या कोई साइट चल रही है, कहाँ कहाँ पर मेरा यही password same to same use हो रखा है, मैं चेक कर लेता हूँ। तो गो टू पासवर्ड चेकअप पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद चेक पासवर्ड पे आपको वापस से क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपका मेल आईडी लिखा हुआ आ जाएगा और या तो यूज़ योर स्क्रीन लॉक, आप कंटिन्यू पे क्लिक करके अनलॉक करके जो आपके फ़ोन में अनलॉक सिस्टम होगा, स्क्रीन लॉक, फेस लॉक या कोई पैटर्न आपने लगा रखा है तो उसे आपको अनलॉक करना है और कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है।
अब यहाँ पे वापस से तीन ऑप्शन आप देख सकते हैं, जैसे no compromise password plus twenty three reuse password, यानी कि 23 जगह पर आपने इसी पासवर्ड यानी कि सेम पासवर्ड जो आपकी जीमेल आईडी का है वो आप, आपने वहाँ पे यूज़ कर रखा है। प्लस इसके बाद six accounts using a weak password, यानी कि आपने छः अकाउंट यानी कि छः जगह पे ऐसा पासवर्ड यूज़ कर रखा है जो बहुत ही ज़्यादा वीक है। अब मैं वन बाई वन आपको चेक करा देता हूँ। तो जैसे मैंने छोटा सा एग्जांपल दे रखा है आपको, देख सकते हैं अगर आपके यूज़ का है जो आपने जहाँ पे अपना जो पासवर्ड यूज़ कर रखा है तो आप इसको रिमूव कर सकते हैं, और अगर आपको लगता है भाई आपके काम का है और तो आप यहाँ पे चेंज पासवर्ड कर सकते हैं, क्योंकि सेम टू सेम पासवर्ड रखना ठीक नहीं है। और अगर आपको लगता है वेस्ट है और आपका यूज़ नहीं है तो आप यहाँ से इसे रिमूव भी कर सकते हैं। सेम आपका six account using a weak password, आप यहाँ पे भी सेम टू सेम वही चीज़ है। अगर आपको लगता है भाई आपने जिस जीमेल आईडी पे आपने इसे या फिर जिस वेबसाइट पे आपने इसे यूज़ करा था और आपको और काफ़ी देर तक या कि कुछ दिनों तक उसे यूज़ करके रखना है तो ठीक है, आप चेंज पासवर्ड कर सकते हैं या वही भी रहने दे सकते हैं। लेकिन अगर आपको लगता है बस मेरे को अब उस वेबसाइट पर और काम नहीं करना तो आप यहाँ से उसे रिमूव कर दीजिए। यानी कि ट्वेंटी थ्री प्लस सिक्स आप मैक्सिमम यहाँ पर ना रखिए नंबर को, आपको इसे रिमूव ही करना ठीक रहेगा आपके लिए। सारी चीज़ें जब आप चेक कर लेंगे तो आपके सामने सिर्फ चार ऑप्शन आएंगे, your device, resent security activity, two step verification, your saved password, और ये चारों के चारों आपके ग्रीन टिक होने चाहिए, ठीक है। इसका मतलब आपका जो फ़ोन है उसका जो जीमेल आईडी है वो बिल्कुल सिक्योर है, सिक्योरिटी चेकअप आपका बिल्कुल ओके हो चुका है, नो रिकमेंडेड एक्शन फाउंड, यानी कि आप कुछ भी इसके अंदर नहीं है, बिल्कुल सेफ आपका जीमेल अकाउंट चल रहा है। ठीक है दोस्तों, तो बिल्कुल आपको इसी तरीके से चेक करना है इनएक्टिविटी या फिर आपका कहीं पे पासवर्ड गलत यूज़ तो नहीं हो रखा, two step verification plus no activity, कोई एप्लीकेशन गलत एप्लीकेशन आपका एक्सेस तो नहीं मांग रही, ये सारी चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। अगर आपने अभी एक यूट्यूब चैनल स्टार्ट करा है तो इन सभी बातों का आपको ध्यान रखना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। इन फ्यूचर आप एक बड़े यूट्यूबर बनेंगे तो अगर इससे पहले कॉपीराइट क्लेम या फिर कोई इनएक्टिविटी होती है तो आपका जो चैनल है वापस से बंद कर दिया जाएगा और आपको नया चैनल बनाना पड़ेगा, आपको बार बार सेम टू सेम वही मेहनत करनी पड़ेगी। ठीक है दोस्तों, आई होप सो आज की वीडियो में आपको समझ में आ गया होगा सिक्योरिटी चेकअप क्या होता है और इसे चेक कैसे करते हैं। तो guys, thanks for watching this video and subscribe this channel.